हेलो एवरीवन, आप सबों का स्वागत है। 2024 बिहार मेडिकल काउंसलिंग का अपडेट जो है वो आ चुका है। फॉर्म ऑनलाइन का डेट आ चुका है। जो भी बच्चे बिहार मेडिकल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो फॉर्म ऑनलाइन जो है वो 15 अगस्त से 19 अगस्त तक होगा और आपकी काउंसलिंग जो है वो 25 अगस्त तक स्टार्ट हो जाएगी। काउंसलिंग का एक अलग से नोटिफिकेशन आएगा। मेरिट लिस्ट जो है वो 21 आठ को आएगा। इस वीडियो में हम काउंसलिंग में होने वाले गाइडलाइंस, किस गाइडलाइंस को फॉलो करके आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है, उसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। अगर आप गाइडलाइंस को फॉलो नहीं करते हैं तो आपको क्या होगा, काउंसलिंग से बाहर कर दिया जाएगा, अगले साल आपको नीट में बैन कर दिया जाएगा और आपको आपका जो सिक्योरिटी डिपॉजिट है उसको भी जब्त कर लिया जाएगा। इन सब चीज़ों से आप बचना चाहते हैं तो काउंसलिंग करते समय सारे गाइडलाइंस को फॉलो करना है। अगर आपको थर्ड राउंड में ऑल इंडिया कोटा से कॉलेज मिल जाता है तो आप स्टेट कोटे में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। अगर थर्ड राउंड में स्टेट कोटे से कॉलेज मिल जाता है तो आप ऑल इंडिया कोटा में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे। ऑल इंडिया कोटा के रूल और रिगार्डिंग जो भी है रूल्स गाइडलाइंस, उस पर मैंने वीडियोस बनाए हैं, आप लोग जा करके देख सकते हैं जो बच्चे ऑल इंडिया कोटा में पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, आपको अपग्रेडेशन का सिर्फ दो मौका मिलेगा, फर्स्ट राउंड और सेकेंड राउंड। फर्स्ट राउंड में सिर्फ आप फ्री एग्जिट कर सकते हैं, सेकेंड राउंड में फ्री एग्जिट का कोई ऑप्शन जो है वो नहीं दिया गया है। काउंसलिंग का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यही ऑफिशियल वेबसाइट है, यहीं से form online, registration, choice filling और सीट मैट्रिक्स सारा इन्फॉर्मेशन आएगा। बहुत सारे बच्चे अभी कंफ्यूज हैं कि सर नए कॉलेजेस ऐड होने वाले थे, सिर्फ प्राइवेट का एक कॉलेज ऐड हुआ है। तो बच्चों क्या है कि अभी फाइनल सीट मैट्रिक्स जो है वो नहीं आया है। काउंसलिंग चॉइस फिलिंग से पहले एक फाइनल सीट मैट्रिक्स आएगा, तभी कुछ वेरीफाई हो पाएगा कि बिहार में क्या होता है कि एक राउंड की काउंसलिंग हो जाती है, उसके बाद भी कॉलेजेस ऐड होते हैं, सीट ऐड होता है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें आपको लेकर के जो है वो चलना है। तो चलिए हम आपको गाइडलाइंस की तरफ जो है वो लेकर के चलते हैं कि किन किन गाइडलाइंस को फॉलो करके आपको जो है वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है। मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि जो बच्चे क्वालिफाई हैं वही काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप क्वालिफाई नहीं हैं तो आप अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए, आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। मेरिट लिस्ट के बाद काउंसलिंग शुरू होगी फर्स्ट राउंड के लिए। फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है। First round popular seat allotment order after document verification, seat allotment order, then after document verification he will wait for second round seat allotment. First round में आपका रजिस्ट्रेशन होगा, सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा, ना ही सेकेंड राउंड में आप चॉइस फिल और चॉइस एडिट कर सकते हैं। फर्स्ट राउंड में जो आप करेंगे वही सेम रह जाएगा। फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट होता है तो आपको कॉलेज अपग्रेड और फ्रीज करने का ऑप्शन मिलेगा। अपग्रेड का मतलब है कि जो कॉलेज पसंद है आ, उसमें जा कर के एडमिशन ले लीजिए। फ्रीज का मतलब है, सॉरी फ्रीज का मतलब है कि कॉलेज पसंद है एडमिशन लेना है आपको। अपग्रेड यस का मतलब है, विलिंगनेस यस का मतलब है कि आप अपग्रेड कर रहे हैं, कॉलेज पसंद नहीं है, उस सेंस में भी आपको नए कॉलेज में आपको जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना होगा और जो कॉलेज अलॉट हुआ है उसमें भी आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाना पड़ेगा। ठीक है, सेकेंड राउंड में न्यू रजिस्ट्रेशन का कोई ये नहीं है कि आपको जो है सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन होगा ही, सेकेंड राउंड में रजिस्ट्रेशन जो है वो नहीं होगा, ठीक है, और चॉइस फिलिंग भी नहीं होगी। ये बहुत बड़ा मसला है, इसलिए आपको रैंक बेस्ड चॉइस फिलिंग करनी बहुत ज़रूरत है, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि अगर आप फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट हो जाता है, अपग्रेड यस करते हैं, अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में नहीं जाते हैं तो क्या होगा कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे first allotted seat will be cancelled and will be not considered for the upgradation in second round counseling. First round का भी सीट कैंसिल हो जाएगा और सेकंड राउंड में अपग्रेड कॉलेज जो होगा उसमें भी एलिजिबल आप नहीं रहेंगे, ठीक है। अगर सेकंड राउंड में कोई कॉलेज अलॉट नहीं होता है, ठीक है, मतलब नया कॉलेज नहीं मिलता है, फिर भी आप जा करके वहाँ एडमिशन जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद चॉइस, उसके बाद फ्रेश चॉइस फिलिंग को such candidate will be treated at free exit from round one. देखिए but will be has yes, ठीक है, upgradation for round 2 counseling yes, but will be eligible for fresh choice filling for round 2 counseling. Such candidate will be treated as free exit from round 1 counseling, ठीक है। बच्चों यहाँ पर एक कंडीशन है सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग का, ठीक है। यहाँ पे एक कंडीशन दिया गया है सेकेंड राउंड में चॉइस फिलिंग का, राउंड 1 और राउंड 2 और round 3 and stray vacancy round होगा। अगर सीटें बच जाती है तो फिफ्थ राउंड भी जो है वो हो सकता है, ठीक है। चॉइस फिलिंग तभी आप कर सकते हैं सेकेंड राउंड में जब आप who are included in merit list 2024 eligible is not completed their choice filling, ठीक है। अगर राउंड 1 में आप चॉइस फिलिंग नहीं कर किए हैं तभी आप राउंड 2 में चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। Who have been allotted in seat round 1 counselling and take free exit, अगर आप फ्री एग्जिट ले लेते हैं विद इन प्रिस्क्राइब डेट, ठीक है, तभी आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। Who has been allotted a seat in round 1 counseling either with upgradation yes or no but not reported to reporting center। अगर आप क्या है कि अपग्रेडेशन कर देते हैं यस और नो और जो रिपोर्टिंग सेंटर है वहाँ नहीं जाते हैं तभी जो है आप राउंड 2 में आप चॉइस फिल कर सकते हैं। Who have been allotted in round 1, round 1 में सीट आपको अलॉट हो जाता है, अपग्रेड यस करते हैं, complete the document verification and round 1 candidate will have to facility to swipe add up down college but no will be have facility to remove delete and round 1 colleges choice from the choice list. बच्चों अगर आपको फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉट हो जाता है तो आप कॉलेजेस को डिलीट नहीं कर सकते हैं, आप कॉलेजेस को ऊपर नीचे स्वाइप जो है वो कर सकते हैं सिर्फ, ठीक है। Those round 1 counselling allotted seat cancel due to discrepancy generation during document verification. Document verification में अगर आप पूरी तरीके से फर्जी पाए जाते हैं तो आपका सीट कैंसिल हो जाएगा। Who has been not allotted in round 1 counseling on the basis of online choice filling, order will be issue, final seat allotment will be subjected to verification original certificate। आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ओरिजिनल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद upgradation is allotted seat but willingness for upgradation yes और नो का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। Round 1 is retain in round 2 then not quit this seat. अगर आपको राउंड 1 में जो सीट मिला है राउंड 2 में वही सीट मिलता है तो आप सीट को क्वाइट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। राउंड 1 और round 2 will be treated as admitted, ठीक है। उस पर expect those candidate who have availed to option free exit in writing after round 1। Round 1 में आप जो है फ्री एग्जिट का ऑप्शन आपको जो है वो मिलेगा, ठीक है। उसके बाद द कैंडिडेट आर यहाँ पे लिखा हुआ है कि through round 1 and round 2 counselling the his security deposit amount will be credited in your bank account. यहाँ पे लिखा है the candidate who has fill his choice online UGMAC counselling within the prescribe period could not get any college. Round 1 और राउंड 2 में चॉइस फिलिंग करते हैं, कोई कॉलेज नहीं मिलता है तो आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो आपके बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर दिया जाएगा। Only such candidate are eligible for third counselling who are not admitted in any medical dental college through NEET UG 2024। अगर आप फर्स्ट और सेकेंड राउंड में एडमिशन ले लेते हैं तो आप थर्ड राउंड में काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं। ऑल इंडिया कोटा से एडमिशन ले लेते हैं फिर भी आप थर्ड राउंड के काउंसलिंग में पार्टिसिपेट जो है वो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ऑल इंडिया कोटा के थर्ड राउंड में सीट अलॉटमेंट के बाद आप बिहार के किसी भी, अ, राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। If candidate do not take admission in retain seat round 1, upgradation for round 2, follow allotted seat for round 2, ठीक है। यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर आपको राउंड 1 में जो कॉलेज मिला है राउंड 2 में दूसरा कॉलेज मिलता है तो रिटेन करके आप राउंड 1 वाले कॉलेज में नहीं जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बहुत सारी चीज़ें जो है वो दी गई हैं इसमें, आप इसको अच्छे से पढ़ लेंगे। बच्चों अगर आप सीट छोड़ते हैं, ठीक है, अगर आप सीट छोड़, यहाँ पे देखिए the candidate in round 2 counselling is found eligible all aspect, ठीक है। उसके बाद deposit list 50 percentile marks, disable quota, ठीक, 45%, ठीक है। अगर आप 50 परसेंटाइल मार्क्स जो है ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए अनरिजर्व कैंडिडेट तभी एलिजिबल हैं, एस सी एस टी कोटा के लिए 40% जो होना चाहिए, ठीक है। और आप काउंसलिंग में तभी पार्टिसिपेट कर सकते हैं जब आप नीट क्वालिफाई हैं, ठीक है बच्चों। कट ऑफ के ऊपर मैंने बहुत सारे वीडियोस बना दिए हैं। ऑल इंडिया में क्या है कि आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट भी जब्त हो जाएगा। यहाँ पे काउंसलिंग में बैन करने की बात नहीं कही जा रही है, लेकिन आप फर्स्ट राउंड में फ्री एग्जिट नहीं लेते हैं, उसके बाद आपका सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो सीट अलॉट होने के बाद जब्त कर लिया जाएगा। इसीलिए आप लोग जो है काउंसलिंग के सारे गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें। कट ऑफ के ऊपर बिहार में हो रहे स्कैम के ऊपर बहुत सारे वीडियोस मैंने बना दिए हैं। कोई भी काउंसलर कम नंबर होने के बावजूद भी आपसे पैसे की डिमांड करता है और कहता है सीट मैं दिलवा दूंगा, तो ऐसे लोगों से आपको बच करके रहना है, क्योंकि मेरिट बेस ही एडमिशन होगा और मेरिट बेस ही सीट अलॉटमेंट होगा। सीट अलॉटमेंट करना बोर्ड का काम होता है और सीट अलॉटमेंट कोई नहीं कर सकता। आप चाहे रैंक बेस्ड चॉइस फिल करेंगे, अच्छे कॉलेजेस मिलेंगे, अच्छे मार्क्स हैं, जैसे तैसे चॉइस फिल करेंगे कॉलेजेस मिलेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। अगर आप हमारे एक्सपर्ट के थ्रू काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग हमारे एक्सपर्ट से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद जिसमें फॉर्म ऑनलाइन से related choice filling, seat upgradation, rank based counselling सारी चीज़ें हमारी एक्सपर्ट टीम के द्वारा किया जाएगा और भी चीज़ें जो है उसके बारे में इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।
सबसे भारी होता है।